स्टूडेंट्स आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास फोर्थ का लेसन इंग्लिश का lesson adventurous adventures BE ADVENTUROUS ठीक है ना? तो कल हमने इसके बारे में कल आधा पढ़ा था, खतरों, जैसे खतरों से खेलना। तो कल हमने कहाँ तक पढ़ा था? हमने कल पढ़ा था, यहाँ से मैंने आपको पिक्चर दिखाई थी, जीशान और आतिफ चले जाते हैं फॉरेस्ट के अंदर, मतलब वो आपस में कन्वर्सेशन करते हैं, बातचीत करते हैं रिगार्डिंग फॉरेस्ट कि जंगल में क्या, कौन से फॉरेस्ट के बारे में बताते हैं, गूगल डारा के बारे में, जो कहाँ पे है, जो बडगाम डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, ठीक है। ओके, आज कल हमने यहाँ, यहाँ तक पढ़ा था। Zeeshan, will it be a real camp? Will you live in a tent Sam and cook your food, your own food? कहता है जीशान, क्या तुम जो कैंप पे जा रही हो, क्या ये वा-, वाकई में कोई कैंप है? या will you live in tents और कुक फूड, क्या आप वहाँ पे टेंट के अंदर रहोगे और वहाँ पे खाना बनाओगे? आतिफ, यस वी विल, हाँ हम ज़रूर रहेंगे। And at night under the stars, और रात हम गुजारेंगे तारों के नीचे, और, और, और हम क्या करेंगे, हम गाने भी गाएँगे, will sing songs, it will be fun, हम बहुत मज़े करेंगे। Do come with us, किसको बोलता है आतिफ, बोलता है किसको, जीशान को हमारे साथ आना। Zeeshan, I would love to, मुझे बहुत अच्छा लगेगा तुम्हारे साथ आके। The following week Zeeshan and Atif join the camp. अब उसी हफ्ते में क्या हुआ, जो जीशान है और आतिफ है उन्होंने वो कैंप ज्वाइन कर लिया। One day they were went, they went out together to explore the forest. एक दिन दोनों दोस्तों ने क्या किया, वो दूर अब जंगल, ऐसे जंगल देखने चले गए, जंगल में क्या होता है। At one time they lost their way, एक बार क्या हुआ, चलते चलते उनको रास्ता भूल गया। But soon they got back on the track, मगर अ-, अचानक ही वो वापस उस रास्ते पे आ गए। पहले उनको घूमा था, फिर से वो आ गए। It was late in the evening, अब थोड़ा सी, थोड़ी शाम हो गई थी, थोड़ा लेट हो गया था। The boys were, uh, a long way from the camp, they were walking along the Gogol Dara nala. अब वो जा रहे थे उस अपने कैंप की तरफ। अब नाला उन्होंने क्रॉस करना था, तो नाला क्रॉस करके स्ट्रीम, नाला क्या होता है, स्ट्रीम जैसी, ठीक है ना, वो उन्होंने क्रॉस करना था। उसके बाद उन्होंने अपने कैंप में पहुंचना था। They were near a forest and could hear the cries of animals. और अब वो फॉरेस्ट में, जंगल के नज़दीक थे, वो जानवरों की, जो वहाँ जंगल में जानवर होते हैं उनकी आवाज़ें सुन रहे थे। Atif, let's walk fast. Atif उसको बोलता है, किसको, जीशान को, चलो जल्दी जल्दी चलो, we must go to the camp quickly, हमें जल्दी जल्दी कैंप में जाना चाहिए। तो Zeeshan in an excited voice, ऐसे हँसते हँसते बोलता है, खुश होकर बोलता है, will see any bear, will we see any. Zeeshan बोलता है क्या हमें कोई यहाँ भालू वालू देख सकते हैं? सडनली, सडनली अचानक क्या होता है, आतिफ स्टॉप्ड, आतिफ रुक जाता है, and held up his hand, और उसका हाथ पकड़ लेता है, किसका, जीशान का, ठीक है ना। Listen, they stood still and listened. उसमें सुनो सुनो, आवाज़ सुनो, और एकदम से वो स्टिल, मतलब एकदम से ऐसे खड़े हो गए हिलने के बगैर।
Thump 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 a big animal was coming towards them. ऐसे धरती जैसे कोई हिलाता है ना, वैसे चल रहा था। एक बहुत बड़ा जानवर उनकी तरफ आ रहा था। A bear, a bear, a bear, Atif whispered. Atif ने बोला, ऐसे विस्पर्ड होता आराम की, आराम से बोला। आतिफ ने बोला, ओह भालू। They walked quietly on the grass. वो अब क्या करे, आराम आराम से बड़े चुप चुप करके चलने लगे घास के ऊपर। And stop behind a big tree, और एक बहुत बड़े पेड़ के पीछे खड़े हो गए। They were there was a big bear about twenty metres away. अब उन्होंने क्या देखा, ट्वेंटी मीटर्स अवे उनसे दूर है क्या, एक बहुत बड़ा क्या भालू। He is angry, don't let him hear us. उसने बोला ये तो कुछ हमें लग रहा है कि जैसे ये बहुत ज़्यादा गुस्से में है, इस ये हमें नहीं सुनना चाहिए। आतिफ विस्पर्ड, आस्ता से बोला। But the bear heard them, मगर भालू ने उनको सुन लिया। He smelled them too, उनको सूंघने लगा। He lifted his mouth toward the sky, अब उसने अपना मुंह किस, किसकी तरफ, आसमान की तरफ उठाया। और एंड स्टार्टेड रोरिंग लाउडली, और वो आवाज़ें निकालने, ऊ ऊ करके आवाज़ें निकालने लगा। The boys didn't move, जो बॉयज़ थे वो अपनी जगह से हिले नहीं। Atif was afraid but Zeeshan wasn't. Atif बहुत डर गया मगर जीशान नहीं। He was enjoying himself, वो अपने आप से इंजॉय कर रहा था। ठीक है। Slowly the bear came towards them, अब आस्ता आस्ता भालू उनकी तरफ आने लगा। Now he was only two or three metres away and okay you can stop Slowly the bear came towards them. No, he was two or three meters. अच्छा, and was shaking his head in anger. अब जो बेयर था वो इतने गुस्से में था, वो अपना सिर हिला रहा था। He is going to attack us, लगता है वो हमें, हम पे अटैक कर लेगा। आतिफ विस्पर टू जीशान, लगता है हम पे attack, we must do something, हमें कुछ करना चाहिए। He pulled out a big brown paper bag from his basket. उन्होंने अपनी टोकरी से एक बहुत बड़ा बैग निकाला, किसका, ब्राउन बैग निकाला। एंड एंड हिज पॉकेट, अपने पॉकेट से निकाला एक brown bag. There were some sweets in it, उस बैग के अंदर क्या थी, टॉफ़ीज़ थी। He drop the sweets on the grass, उन्होंने एकदम से वो जो टॉफ़ीज़ थी वो ग्रास के ऊपर फेंक दी। And started to blow into the bag, उसके ऊपर अंदर हवा भर दी, ठीक है ना। Soon the bag was like a balloon, bag क्या बन गया, बैलून की तरह। He hit his hard with his hand, अब उन्होंने ज़ोर से अपना हाथ उधर मारा बैलून के। It made a very loud noise bang, उससे क्या हुआ, एक बहुत ज़ोर की आवाज़ आई। The bear stop, जैसे आवाज़ आई तो बेयर एकदम से खड़ा हो गया। रोर्ड एंग्रीली, उसने बड़ी गुस्से में आवाज़ निकाली, रोर किया एंड टर्न अवे, और वापस चला गया। He walked quickly through the Tall grass और बड़े बड़े घास से निकल गया वापस एंड सून डिसअपियर्ड और अचानक से गायब हो गया जंगल के अंदर। Both the boys heaved a sigh of relief तो दोनों ने बहुत ही सांस ली, किसकी रिलीफ की सांस ली। उन्होंने बोला, शुक्र है रब का ये चला गया। He thought we had a gun वो बोलते, काश हमारे पास गन आती said Zeeshan laughing softly yes said the Atif quietly let's run उसने बोला, काश हमारे पास गन होती, शुक्र है हम बच गए। तो अब वो ये कह के अब वो हंसने भी लगे और साथ में आतिफ और बोला, चलो अब भागो यहाँ से, हम भाग रहे हैं जंगल से, कोई और आ जाएगा, ठीक है। तो this was all about BE ADVENTUROUS ठीक है ना। तो एडवेंचर मतलब खतरों से खेलो, ठीक है ना। ये एक स्टोरी थी दो दोस्तों की, जो जंगल के अंदर जो उनको एक्सपीरियंस हुआ। तो आप बच्चों ये भी आप पढ़ना, और जहाँ से मैंने आज पढ़ाया वहाँ से आप फिर से पढ़ना, और जो जो मुश्किल इसके वर्ड्स हैं, डिफ़िकल्ट वर्ड्स, उनको भी लर्न करना। ओके।
किस तरह बनाता रहता है।